सबसे पहले तो बैट नियूज है कि इसका पी बहुत ही हाय चले है जो अभी कभी ना कभी स्टॉक को गिरा देगा और देखिए अगर आप यह कर रहे हो कि आपने लगा लगा दिया है लें तो आपका बैट नहीं हो रहा होगा तो आप लगा के बैट गए होगे इस उम्मीद में कि अदर बाइंग और हो जाएगी लेकिन दोस्तों इसा नहीं होता है एक काम की बात सुन लो बहुत ही इंपोर्टन चीज है अगर आपने पाइंग ओर लगाया है और गलती से लोवर सरकिट में चले जाये ना और मुझे लगता है कि अज के दिन चले ही जाएगा कि यह एसम लिस्ट वन में चले गया और अगर आप मार्किट ओपन के टाम पर देख रहे हो यह वीडियो तो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन हो रहे बहुत लमबे डाल लगए दीङे बहुत ही है और चौता वीटिय होगा कि इसका फाइनेंशे वह इतने अट्राक्टिव नहीं है अगर आप फाइनेंशे देखो तो इसका यह और अगर आपको ग्रोथ दिकh रही है लेकिन अगर आप फैनेंशे पर इतने घुछ आट और पर बाद में मार्च कॉर्टर में 18 और पर जून में नीचे आ गया तो हमें अंसर्टेनिटी बहुत दिख रहे हैं यह तो बस और बुक में यहां पर वैल्योशन बढ़ गई और सरकार ने मोनोपलिस्टिक बिंगा मोनोपलिस्टिक कमपनी इसने पायदा उठाया और दूसरा सरकार ने भी कई सारे जो चीजे है वो लेके आई है जो ड्रोन के बनाने में मैनुफैक्टरिंग में वो उनको सहायता मिलेगी अब आधि और इंडरीट्री अडटिस्टॉप मुवडफ लेकिन अगर आप अभी प्लान कर रहे है तो रुप जाव रुप जाओ जाव यह मिंश्टॉप नीचे जाने वाला था ता मैंने आपको बताया था चीज्टॉप नीचे जाएगा और मैंने आपको कमेंट में वे वाल है कि यह इतना ज्यादा उपर जा रहा है तो यहां पर operators का ही हाथ रहेगा और retailers को हम जैसे और आप जैसे लोगों को यहां पर नुकसान ना हो इसलिए से भी ने चीज़े मैं नहीं बोल रहा हूँ कि stock के अंदर हमें देखते है bonus और splits हमें कभी देखने नहीं मिलें तो आगे जाके bonus और splits भी देखने मिल सकते वाइस decision होगा तो अभी stock नीचे जाएगा और लंबी quantity buy करना तो एक वाइस decision नहीं ही होगा तो उस बात का आप ध्यान रख सकते हो sales growth देख सकते हो sales growth में continuous वाली sales growth नहीं है uncertainty बहुत है जिस तरह की आपके सामने ही sales growth है और अगर profit growth देखो तो उसके अंदर तो यह सारे technicals को देखने के बाद हम देखेंगी की stock की 5 star की rating कैसी है तो हमें देख रहा है कि valuation बहुत ही ज्यादा expensive में मिल रहा है जैसा कि मैंने आपको यह valuation के हिसाब से भी बता दिया था मैंने इतना कुछ चेक नहीं किया था मैंने बस पी चेक किया था और इसके profit growth चेक किया था और बस आपको बता दिया था क्यूंकि देखें कंपनी के financials बता रही कि company stable बहुत ज्यादा है और यहां पर efficient भी बहुत अच्छी है मतलब चार rating मिलना इस अपने आप में बड़ी बात होती है और अगर आप देखो तो बहुत ही कम दिख रहा है मतलब बहुत ज्यादा महेंगी कंपनी अभी इसके अंदर बाय करना सही नहीं है तो इसलिए मैं कह रहा हूँ अगर आपने बाय करके रहा है तो आप रुख जाओ और वो 90% इसके चांस है कि stock आज लोवर circuit में चले जाए बर अगर अगर अभी भी अपर circuit में तो जिसने बाय किया था वो profit book करके भी चल सकता है महला फुली profit book नहीं करना है तो भी ठोड़ा एक एक थोड़ा सा मनलब भला हो जाएगा और company पर debt भी देख सकते हो debt ना के बरावरी और cash है जो debt को हटाई देगा so virtually debt freebie है stock so I hope कि आपको video पसंदा होगा if you have any doubt I am always just a comment away from you